Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. Go, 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 go.
Hello everyone, welcome to J chemistry. So IREL Indian rare earth limited की तरफ से एक वैकेंसी निकली जिसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो पहले आपको क्या काम करना है, गूगल पे जाना है और टाइप करना है irel.co.in और साथ में रिक्रूटमेंट भी लिख देना। तो वहाँ पर एक पेज खुल के आएगा, यहाँ पर करियर्स करके इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर ये पेज खुल जाएगा आपका, ठीक है। ये ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर आप देखोगे तो ये जो थर्ड नंबर पे एडवर्टाइजमेंट नंबर COHRM 20/2023 लिखा हुआ है ना, ऊपर वाला भी एडवर्टाइजमेंट नंबर सेम है, लेकिन ध्यान रखना यहाँ पर पोस्ट फॉर फ्रेशर लिखा हुआ है, S0 grade, ठीक है। तो इस पे ही आपको क्लिक करना है। ये ऊपर जो S1 और S2 grade वाली है ये एक्सपीरियंस बेस्ड है और इसमें हमारा कोई काम नहीं है, ठीक है। तो हमें यहाँ पर इस वाली पोस्ट के लिए अप्लाई करना है, ध्यान से रखना है। कौन सी पोस्ट है, post of non ionised supervisory trainee की पोस्ट है और फ्रेशर्स के लिए है जॉब, ध्यान रखना। तो इस पर आप जब क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखो click here to apply online, आप अप्लाई ऑनलाइन यहीं से कर सकते हो। और एडवर्टाइजमेंट आपको देखनी है तो यहाँ पर आप डिटेल एडवर्टाइजमेंट पे क्लिक करोगे। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, एडवर्टाइजमेंट देखेंगे, अच्छे से उसको पढ़ेंगे, क्या क्या चीज़ें आपको ज़रूरत है जानने की, वो सारी चीज़ें यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो फटाफट ओपन करते हैं इस एडवर्टाइजमेंट को। तो यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट ओपन हो चुकी है, देख लेते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। सबसे पहले आप देखोगे तो IREL India limited की तरफ से ये पोस्ट है और जो कि एक PSU है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है और डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंडर आती है, मुंबई में बेस्ड है ये। बात करें एडवर्टाइजमेंट नंबर की, देख ली थी हमने, COHRM 20/2023 है। और ये रिक्रूटमेंट किस पोस्ट के लिए हो रही है भाई, नॉन आयोनाइज्ड सुपरवाइजरी ट्रेनीज है ना, पोस्ट फॉर फ्रेशर, ध्यान रखना फ्रेशर्स के लिए पोस्ट है, S0 grade की है, ट्रेनी। तो मतलब कि जब आप लगोगे ना इस पोस्ट पे, आप क्वालिफाई करके लगोगे तो आपको as a trainee, supervisory trainee रखा जाएगा और फिर आगे चीज़ें होंगी, वो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर इस कंपनी के बारे में, बेसिकली IREL के बारे में कुछ चीज़ें दे रखी हैं, ये सब चीज़ें आप पढ़ लेना अच्छे से, ठीक है। तो यहाँ पढ़ लेना। अब हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो डेट्स ऑफ ओपनिंग अगर मैं बात करूँ, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो ओपन हुए हैं वो 30 अक्टूबर से ओपन हो चुके हैं। लास्ट डेट जो है ध्यान में रखना 14 नवंबर, तो उससे पहले आपको एप्लीकेशन फिल करना है, ठीक है, ध्यान में रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, तो ऑफिशियल वेबसाइट वही है www.irel.co.in, उसी पे जाना है आपको और अप्लाई now करना है, जो भी हमने डिस्कस किया था। डिटेल्स ऑफ पोस्ट के बारे में देखते हैं, कौन कौन सी आपकी पोस्ट हैं और हमारे केमिस्ट्री से रिलेटेड कौन सी पोस्ट हैं वो देखते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे तो 5 पोस्ट हैं, लेकिन यहाँ पर ट्रेनी केमिस्ट की जो पोस्ट है वो हमसे हमारे रिलेटेड है, ठीक है, केमिस्ट्री से रिलेटेड है, जहाँ पर आपकी 4 वैकेंसीज हैं।
साथ में ध्यान रखना है जो ग्रेजुएट ट्रेनी HR की पोस्ट है ना, इसके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि इसके लिए जो क्वालिफिकेशन मांगी हुई है वो ग्रेजुएशन मांगी है किसी भी ब्रांच से, ठीक है। किसी भी ब्रांच से अगर आपने ग्रेजुएशन करी है, अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस पोस्ट में तो आप यहाँ पर भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप पर्टिकुलर केमिस्ट्री में देखना चाहते हो तो ट्रेनी केमिस्ट की आपके लिए पोस्ट है। 4 वैकेंसीज हैं। पे ग्रेड की बात की जाए तो यहाँ पर ग्रेड जो है S0 grade देख सकते हो आप। और आप जब ट्रेनी लगोगे तो आपको वहाँ पर मंथली स्टाइपेंड मिलेगा, वो जो कि होगा 37,200 रुपीज़ का। साथ में आपको कंपनी एकोमोडेशन देगी और अगर एकोमोडेशन नहीं दे पाती है तो HRA भी मिलेगा, ध्यान में रखना, ठीक है। 37,200 आपको HRA के अलावा सैलरी मिलेगी और साथ में HRA भी मिलेगा। फिर क्या होगा कि जब आप इस ट्रेनिंग को कंप्लीट कर दोगे तब आप S1 grade पे पहुंच जाओगे, ठीक है। उसके बाद फर्दर आप S1 grade पे पहुंच जाओगे, जहां पर जो पे स्केल है वो 25,000 टू 68,000 है। ये बेसिक पे है, इसमें काफ़ी सारे आपके अलाउंस वगैरह हैं, उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। एज लिमिट की बात की जाए तो मैक्सिमम एज आप देख सकते हो 26 ईयर्स है। ये किसके लिए? जनरल के लिए है। OBC, SC और ST candidates के लिए कुछ यहाँ पर रिलैक्सेशन है, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ते हैं भाई, तो यहाँ पर कुछ terms and conditions of training and employment है, तो ध्यान में रखना, आप अगर इस जॉब के लिए क्वालिफाई करते हो तो यहाँ पर आपको एज अ ट्रेनी रखा जाएगा, जिसका स्टाइपेंड 37,200 है, ये मैंने बता दिया है। और ध्यान रखना जो ट्रेनिंग का ड्यूरेशन है वो 1 ईयर का है। एक ईयर जब आप इसको कंप्लीट कर दोगे, सक्सेसफुल कंप्लीशन के बाद आपको वहाँ पर क्या करा जाएगा, S1 grade as a junior supervisor रख लिया जाएगा, ठीक है, इसको ध्यान में रखना है। बात करें आपकी जो सैलरी है, अगर आप S1 grade में पहुंच गए तो वहां पर जो मैंने आपको बेसिक पे बताया उसके साथ साथ आपको देख सकते हो कितने सारे अलाउंस मिल रहे हैं, HRA वगैरह, डियरनेस अलाउंस है ना, मेडिकल फैसिलिटीज़ मिल रहा है, PF और बाकी पेंशन वगैरह सब कुछ चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, ठीक है। जो जो सेंट्रल गवर्नमेंट देती है वो सारी यहाँ पर फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, क्योंकि भाई PSU है ना, तो ध्यान में रखना। अब बात करते हैं रिजर्वेशन की। जो पोस्ट थी ना, आप देखोगे जो 5 मैंने पोस्ट देखी थी उनमें जो वैकेंसीज हैं वो टोटल 56 हैं, ठीक है। तो उनका बेसिकली कैटेगरी वाइज कैसे कैसे वो डिवाइड हो रखी हैं वो सब चीज़ें यहाँ पर दे रखी हैं। और जो हमारे मतलब केमिस्ट्री से रिलेटेड 4 पोस्ट थी उनका बेसिकली वो ब्रेकआउट नहीं दे रखा, ठीक है, कैसे वो कैटेगरीज में डिवाइडेड हैं वो चीज़ नहीं दे रखी है, ध्यान में रखना, ठीक है। जो 4 पोस्ट हैं उसमें मे बी कोई मान लो अनरिजर्व के लिए एक हो, SC के लिए एक हो, ST के लिए एक हो, PWD के लिए एक हो, ऐसा भी हो सकता है और ऐसा नहीं भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल ब्रेकडाउन दे रखा है, आप देख सकते हो। जहाँ पर 56 वैकेंसीज हैं, जिसमें 22 जो है अनरिजर्व के लिए हैं, 6 EWS के लिए हैं, 15 OBC NCL के लिए हैं, 9 SC के लिए, ST के लिए 4 और PWBD के लिए 2, ठीक है। तो ये 5 पोस्ट को मिला के है, ध्यान रखना। वो जो 4 वैकेंसीज थी केमिस्ट के लिए उसमें ऐसा कुछ नहीं दे रखा। बस आगे देखते हैं हम।
तो आगे अगर हम पोस्ट की बात करें, और हाँ यहाँ देख लेना PWD के लिए जो सूटेबिलिटी है वो सारी कंडीशंस यहाँ पर लिखी हुई है, पढ़ लेना आप, ठीक है। बात करते हैं क्वालिफिकेशंस की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो केमिस्ट के लिए आपको या तो 3 ईयर डिप्लोमा चाहिए इंजीनियरिंग में, या तो आप ग्रेजुएट हो किसमें, साइंस में with chemistry as major subject. मतलब आपने अगर BSc कर रखी है और केमिस्ट्री आपका मेजर सब्जेक्ट था तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और मैं बात कर रहा था यहाँ पर HR वाली पोस्ट के लिए, तो यहाँ पर आप देख सकते हो graduate in any discipline from a recognise Indian university. तो किसी भी डिसिप्लिन में अगर आप ग्रेजुएट हैं, BSc या BCom या कुछ भी कर रखा है आपने, सिर्फ बैचलर्स कर रखी है, ग्रेजुएशन कर रखी है, तो आप इसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। एक्सपीरियंस में देख सकते हैं आप, कुछ एक्सपीरियंस मांगा नहीं हुआ है, फ्रेशर्स के लिए जॉब है। आगे चलते हैं। हाँ आगे भाई बात की जाए तो आपका जो मिनिमम चाहिए 60% मार्क्स चाहिए आपको, ठीक है। आप अगर जनरल और EWS category के हैं तो आपको 60% मार्क्स चाहिए। और अगर आप OBC और OBC नहीं, आप अगर किसके SC ST candidate हैं तो आपको 50% मिनिमम मार्क्स चाहिए आपके ग्रेजुएशन में, ध्यान में रखना। वो 59.9% भी होगा ना तो भी काउंट नहीं किया जाएगा, ये भी देख लेना, यहाँ पर लिखा हुआ है। फिर बात की जाए अगर CGPA में आपका स्कोर है तो उसको आप परसेंटेज में कन्वर्ट करना, अगर वो 60% के ऊपर आता है तभी आप एलिजिबल हैं। साथ में यहाँ पर कुछ बोला हुआ है कि आपको वर्किंग नॉलेज होनी चाहिए, जैसे MS office की नॉलेज वगैरह भी होनी चाहिए। एज रिलैक्सेशन की बात करते हैं तो मैंने बताया अनरिजर्व और EWS के लिए कोई एज रिलैक्सेशन नहीं है, मतलब जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो 26 ईयर्स है। OBC की बात की जाए तो 3 साल आपको रिलैक्सेशन मिल जाएगा, मतलब मैक्सिमम एज लिमिट जो होगी वो 29 ईयर्स हो जाएगी। ऐसी SC ST के लिए क्या हो जाएगा, 5 साल ज़्यादा है। PWD के लिए क्या है, 10 साल ज़्यादा है। और अगर आप PWD हैं और साथ में OBC के कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको 13 ईयर्स का रिलैक्सेशन मिलेगा। और अगर आप SC ST हैं और PWD हैं तो आपको 15 ईयर्स का रिलैक्सेशन मिल जाएगा। साथ में अगर एक्स सर्विसमैन वगैरह हैं तो वहाँ पर भी रिलैक्सेशन हैं, आप यहाँ पर देख सकते हो। नेक्स्ट बात की जाए यहाँ पर तो आगे चलते हैं भाई मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करते हैं। तो जो मोड ऑफ सिलेक्शन है यहाँ पर बेसिकली दो कैटेगरी में डिवाइड है। यहाँ पर एक तो आपका क्या होगा, फर्स्ट रिटन टेस्ट होगा जिसको फर्स्ट लेवल का एग्जाम बोला गया है, रिटन टेस्ट। फिर आपका सेकंड जो है skill test, trade test, computer proficiency test and psychometric test. तो इसमें इंटरव्यू वगैरह भी आ जाएगा आपका, ठीक है। जो सेकंड वाला है इसमें इंटरव्यू हो सकता है या कोई आपका कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट वगैरह भी लिया जा सकता है, तो वो अलग चीज़ है, ठीक है। सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर रिटन टेस्ट की। रिटन टेस्ट जो है आपका वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, मतलब ऑनलाइन होगा, ठीक है। बाईलिंगुअल फॉर्म में होगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों फॉर्म में आपको क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम बात की जाए यहाँ पर एग्जामिनेशन की कि आपका जो रिटन एग्जाम होगा उसमें क्या होगा, तो उसमें आपके दो पेपर होंगे। पेपर 1 में आपका होगा 100 ऑब्जेक्टिव आपके क्वेश्चंस होंगे, MCQ questions जो आपकी डिसिप्लिन रिलेटेड होंगे। जैसे आप केमिस्ट्री के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो वो केमिस्ट्री रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे। पेपर 2 की बात की जाए तो वहाँ पर 50 क्वेश्चंस होंगे जो जनरल नॉलेज, अवेयरनेस वगैरह, रीजनिंग वगैरह, जो आपका एप्टीट्यूड वाला पोर्शन है उससे आपके 50 क्वेश्चंस आएंगे। ध्यान में रखना, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग लेकिन नहीं होगी।
एक मार्क का क्वेश्चन है, लेकिन नेगेटिव मार्किंग कुछ नहीं है, ध्यान में रखना, नो नेगेटिव मार्किंग दोनों पेपर्स के लिए। अब यहाँ पर बात करते हैं, इनकी भी ना कुछ मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स हैं। तो अगर जनरल, EWS और OBC के कैंडिडेट्स हैं तो उनके लिए मिनिमम 40% स्कोर करना ज़रूरी है इन पेपर्स में, ईच पेपर में, ध्यान रखना ईच पेपर में 40% चाहिए। 100 नंबर वाला वो ऊपर वाला पेपर जो आपका डिसिप्लिन रिलेटेड है, और 50 मार्क्स का आपका जो ऑब्जेक्टिव टाइप जो आपका जनरल अवेयरनेस से रिलेटेड है, ठीक है, ध्यान में रखना। और SC ST के लिए वो 35% मार्क्स है। तो जब आप बेसिकली इस रिटन टेस्ट को क्लियर कर लेंगे, ठीक है, एक मेरिट वो वहाँ पर प्रोड्यूस की जाएगी, उसके बेसिस पे आपको बुलाया जाएगा इंटरव्यू, और जो मतलब सेकंड लेवल का एग्जाम है जो कि स्किल टेस्ट, ट्रेड टेस्ट या कुछ भी हो सकता है, इन 1:5 रेशो में, ध्यान रखना। अगर मान लो पोस्ट 4 हैं तो आपको वहाँ पर 20 लोगों को बुलाया जाएगा, 5 पोस्ट हैं तो 25 लोगों को बुलाया, मतलब 1:5 जितनी पोस्ट होंगी उससे 5 गुना ज़्यादा बच्चों को बुलाया जाएगा, बस ध्यान रखना। फिर क्या है, जो सेकंड लेवल का टेस्ट है वो सिर्फ क्वालिफाइंग है, मतलब उसमें सिर्फ आपको क्वालिफाई करना है। अगर आप सेकंड लेवल टेस्ट को क्वालिफाई कर लेते हो तो जो आपकी मेरिट लगेगी वो बेसिकली आपके रिटन टेस्ट के बेस पे लगेगी, जो रिटन टेस्ट में आपके मार्क्स आए होंगे उनके बेस पे मेरिट लगेगी, ध्यान रखना। लेकिन बिना क्वालिफाई किए हुए आपको यहाँ पर ये नहीं कि आपने रिटन टेस्ट क्वालिफाई कर रखा है तो आपको जॉब मिल जाएगी, आपको सेकेंड लेवल का एग्जाम क्वालिफाई करना भी ज़रूरी है, तभी आपको जॉब मिलेगी, ध्यान रखना है। फिर बात करते हैं यहाँ पर रिटन टेस्ट सेंटर की। हाँ, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सेंटर्स भाई देख लें, सेंटर्स जो हैं आपके सिर्फ मुंबई, नागपुर, त्रिवेंद्रम, कोची, भुवनेश्वर एंड नागरकोइल, इन्हीं जगहों पे क्या है टेंटेटिव सेंटर्स हैं, बाकी जगहों पे नहीं होंगे। तो अगर आपने यहाँ पर भरा है और आप कहीं और से बिलोंग करते तो आपको इन जगह पे एग्जाम देने जाना पड़ेगा, इसका भाई ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं। फिर यहाँ पर, हाँ, यहाँ पर एक वेट लिस्ट भी आ सकती है, मतलब जितने कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे उसके साथ साथ आपको एक वेट लिस्ट भी दी जाएगी, मतलब वेट लिस्ट में भी कुछ कैंडिडेट्स हो सकते हैं जो बेसिकली एक साल तक रुक सकते हैं। वो वेट लिस्ट जो वैलिड रहेगी एक साल तक, या फिर अगली जो वैकेंसी आ रही है जो भी पहले होगा ना उस तक वो वैलिड रहेगी। तो इसमें वेट लिस्ट से क्या फ़ायदा है भाई? वेट लिस्ट से फ़ायदा ये है, अगर मान लो किसी ने कोई क्वालिफाई कर गया, ठीक है, उसने जॉब नहीं ली, तो आपको वहाँ पर दी जाएगी जॉब, ठीक है। कोई चला गया छोड़ वोड़ के तो आपको मिल जाएगी। तो वेट लिस्ट का ये फ़ायदा है, ठीक है, आप वहाँ पर वेट कर सकते हैं। बात की जाए यहाँ पर एक सर्विस बॉन्ड भी है, ध्यान में रखना है। For SC, for general OBC category के लिए जो आपका बॉन्ड है वो 2 लाख रुपीस का है, ठीक है, यहाँ पर ध्यान रखना। और जो SC, ST, PWD, EWS candidates हैं उनके लिए आपका 1 लाख का यहाँ पर बॉन्ड है। अब ये बॉन्ड क्या कहता है कि अगर आपने मान लो एक ईयर का ट्रेनिंग पीरियड कंप्लीट कर लिया, उसके बाद आपको मिनिमम 3 साल कंपनी में काम करना पड़ेगा। जो S1 grade था ना, जब आप क्वालिफाई कर गए S1 grade में पहुंच गए एक साल के बाद, तब आपको मिनिमम 3 साल वहाँ पर काम करना पड़ेगा। अदरवाइज अगर आप वहाँ से छोड़ते हो तो आपको ये बॉन्ड अमाउंट पे करना पड़ेगा, इसका मतलब ये हो जाएगा। अब बात करते हैं भाई क्या प्लेस ऑफ पोस्टिंग, तो आपको कहीं पे भी जहाँ पर यूनिट है ना IREL की, वहाँ पर आपको पोस्टिंग मिल जाएगी। बात करें एप्लीकेशन फ़ी की, तो एप्लीकेशन फ़ी जो है भाई 500 रुपये है। किसके लिए? आपकी EWS, OBC and आपके जनरल कैटेगरी जो हैं आपके 500 रुपये भरेंगे। बाकी जो आपकी फीमेल हो, SC, ST, PWD और ESM category वगैरह, तो वहाँ पर आपका जो पेमेंट है कोई पेमेंट नहीं है, ध्यान में रखना। जो पेमेंट भरनी है सिर्फ male candidate of OBC, EWS और जनरल कैटेगरी वालों को ही भरने हैं 500 रुपये, बाकी किसी के लिए कोई फीस नहीं है। तो ये तो बात हो गई एप्लीकेशन फ़ी की। अब कैसे अप्लाई करना है वो देख लेते हैं। तो कैसे अप्लाई करना है, वही आपको इस साइट पे जाना है irel.co.in पे। वहाँ पर आपको रजिस्टर करना है। सबसे पहले अपनी जो पर्सनल डिटेल्स हैं वो सब देनी है, मोबाइल नंबर देना है, ईमेल आईडी वगैरह देना है। ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर वही देना जो आप क्या करते हैं फ्रीक्वेंटली यूज़ कर रहे होते हैं, इसको ध्यान में रखना है। फिर आपको वहाँ पर एक ईमेल के द्वारा एक यूज़र आईडी पासवर्ड दी जाएगा, उससे आपको लॉगिन करना है दोबारा जाके। फिर वहाँ पर आपको वही फ़ोटो, सिग्नेचर और रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो हैं वो सारे के सारे वहाँ पर अपलोड करने हैं, पेमेंट करनी है और प्रिंट आउट ले लेना है भाई एप्लीकेशन फॉर्म का, ध्यान में रखना है, ठीक है। तो कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस दे रखी हैं कि आपकी वही जो आपकी फ़ोटोज़ वगैरह होनी चाहिए वो 20 KB to 50 KB और इस फॉर्मेट में JPG और JPEG format में होना चाहिए। साइन की बात करूँ तो 10 KB to 20 KB का साइज़ होना चाहिए। बाकी जो आप डॉक्यूमेंट कुछ अपलोड कर रहे हैं तो PDF format में होने चाहिए। जो भी डॉक्यूमेंट है सारे, जो 10th 12th कोई भी डॉक्यूमेंट अगर मांगा गया है तो वो PDF format में होना चाहिए। यहाँ पे डॉक्यूमेंट वगैरह देख सकते हो आप, डिटेल दे रखी है, आप देख लेना कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट है। अच्छा बस, तो यहाँ पर कुछ जनरल कंडीशंस दे रखी हैं, आप देख सकते हो ये सारी कंडीशंस की क्या क्या चीज़ें और होनी चाहिए, तो ये एक बार आप पढ़ लेना, ठीक है। बाकी ये इतनी ज़रूरी नहीं है, लेकिन आप एक बार फिर भी पढ़ लेना, अप्लाई करने से पहले एडवर्टाइजमेंट पूरी पढ़ लेना। यहाँ पर मैंने मेन मेन पॉइंट जो थे वो सारे डिस्कस कर लिए, जो जो ज़रूरी है जानना आपको वो सब तो मैंने डिस्कस कर लिया, लेकिन फिर भी कुछ अगर मान लो छूट जाता है या फिर आपको आपके पर्टिकुलर कैंडिडेट का पर्टिकुलर क्राइटेरिया होता है ना, ठीक है, तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा यहाँ पर पढ़ लेना है, ये जो पॉइंट्स वगैरह हैं वो भी पढ़ लेना है एक बार, ठीक है, फिर ही अप्लाई करना। तो अभी के लिए इतना ही, I hope आप लोगों के लिए ये बेनिफिशियल रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हैप्पी लर्निंग।